पिछले वीडियो में हमने समझा कि keyword spotting machine learning model क्या होता है, Edge Impulse platform में हम कैसे ऑडियो सैम्पल्स कलेक्ट करते हैं और सैम्पल डेटा को कैसे ट्रेनिंग और टेस्टिंग में स्प्लिट करते हैं। इस वीडियो में हम सीखते हैं कि Edge Impulse platform में हम कैसे ये Keyword Spotting का मशीन लर्निंग मॉडल पहले ट्रेन करेंगे, test करेंगे, फिर उसको Arduino में deploy करेंगे और फिर वॉइस कमांड से दो LEDs को ऑपरेट करेंगे।
Go. Stop. Go.
तो मैं यहाँ लेफ़्ट में ये क्रिएट इम्पल्स का बटन दबा रहा हूँ और मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि add a new processing block. तो इस प्रोसेसिंग ब्लॉक में Edge Impulse कुछ हमारे को ये स्टार करके रिकमेंडेड मॉडल्स बता रहा है जो हमें यूज़ करने चाहिए। और यहाँ पे ये जो एम एफ सी सी है, ये जो है मेल फ्रीक्वेंसी सेप्स्ट्रल कोएफिशिएंट्स, ये ह्यूमन वॉइस के लिए अच्छा मॉडल है और ये जो एम एफ ई है ये नॉन ह्यूमन वॉइस के लिए बेटर मॉडल है। तो क्योंकि हमने ह्यूमन वॉइस का हम मॉडल बना रहे हैं तो मैं ये एम एफ सी सी सिलेक्ट कर रहा हूँ और उसके बाद मैं यहाँ कह रहा हूँ ऐड अ लर्निंग ब्लॉक और यहाँ पे अगेन Edge Impulse हमारे को बता रहा है कि कौन सा मॉडल Edge Impulse रिकमेंड करता है। तो मैं ये क्लासिफिकेशन का मॉडल है, मैं इसको ऐड कर रहा हूँ। तो यहाँ पे ये बता रहा है कि आउटपुट में हमारे को तीन फीचर्स मिलेंगे, गो, साइलेंस और स्टॉप। तो मैं कह रहा हूँ सेव इम्पल्स। फिर हम नेक्स्ट कैटेगरी में जा रहे हैं, यहाँ पे आ, हमने इम्पल्स बना दिया है, हम कह रहे हैं एम एफ सी सी। तो यहाँ पे ये जो आ, मैंने आपको प्रोसेस में जो समझाया था कि जो हमारा एनालॉग ऑडियो मॉडल होता है उसको जो ये प्लेटफॉर्म है ये कन्वर्ट कर देते हैं into some sort of a visual representation. तो ये सेप्स्ट्रल कोएफिशिएंट्स हैं हमारे डेटा के और इस, इस पर अब हम कह रहे हैं जनरेट फीचर्स और जनरेट फीचर्स मैं यहाँ क्लिक कर रहा हूँ। तो ये प्रोसेस थोड़ा सा टाइम लेगी, तो इसको फास्ट फॉरवर्ड करके फिर हम नेक्स्ट स्टेप देखते हैं। तो जन, फीचर जनरेशन की प्रोसेस पूरी हो गई है और ये जो ग्राफ है ये दिखा रहा है कि जो, जो हमारे कीवर्ड्स थे वो डिस्टिंक्ट क्लस्टर्स में है। तो इसके बाद हम नेक्स्ट उस पे चल नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। यहाँ पे मैं क्लासिफायर को क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं जो मॉडल डिफ़ॉल्ट है उसी को सिलेक्ट कर रहा हूँ, जिसमें जो भी ये इनपुट लेयर और कन्वोल्यूशन लेयर्स ये सब चीज़ें सब मैं डिफ़ॉल्ट छोड़ रहा हूँ। और ये कह रहा है कि आउटपुट में हमारे को तीन क्लासेस मिलेंगी जो हम वही हम चाहते हैं, गो, स्टॉप और साइलेंस। तो मैं यहाँ कह रहा हूँ स्टार्ट ट्रेनिंग।
तो ये मॉडल जो है ये थोड़ा टाइम लेगा, तो मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड करके फिर नेक्स्ट स्टेप दिखाता हूँ। तो हमारा मॉडल ट्रेन हो गया है, ये हमारे ट्रेन मॉडल की आउटपुट है और ये डिस्टिंक्ट हमारे को क्लस्टर्स दिख रहे हैं, यहाँ पे गो, यहाँ पे साइलेंस और ये जो है ये स्टॉप के क्लस्टर्स हैं। और ये कह रहा है कि अभी 100% एक्यूरेसी दिखा रहा है। अगर फॉर एग्जांपल एक्यूरेसी अच्छी नहीं है तो या तो हमारे को मॉडल को और सैम्पल्स देने पड़ेंगे, या यहाँ पर हम ये जो नंबर ऑफ ट्रेनिंग साइकिल्स या ईपॉक्स हैं हम इनको बढ़ा सकते हैं। तो इंस्टेड ऑफ 100 मे बी 200 करके आप ट्राई कर सकते हो अगर आपके मॉडल की accuracy let's say ninety three, ninety four percent से कम हो। तो अब हमारा मॉडल ट्रेन हो गया है, तो हम मॉडल को नेक्स्ट में हम ये test करके देखते हैं। तो मैं मॉडल टेस्टिंग पे जा रहा हूँ और अब ये जो डेटा है ये वो डेटा है जो स्प्लिट में 20% डेटा था जिसको कि मॉडल ने ट्रेनिंग के दौरान नहीं देखा है। तो ये वही वर्ड्स हमारे कीवर्ड्स हैं पर ये मॉडल ने नहीं देखे हैं। तो हम अब इन जो हमारा test डेटा था उसके बेसिस पे मॉडल को test करके देख रहे हैं कि वो कितना एक्यूरेट है। तो ये अब हमने अपने जो मॉडल को test किया है उसकी जो एक्यूरेसी है वो यहाँ तो खैर बहुत ही अच्छी है, 100% एक्यूरेसी ये कह रहा है इस मॉडल की है। आ, ये कंफ्यूजन मैट्रिक्स है कि अगर वर्ड गो था तो गो ही उसको आ, उसने उसको क्लासीफाई किया एंड सो फोर्थ। तो अब क्योंकि ये मॉडल बहुत एक्यूरेट मॉडल है तो हम अब नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं जहाँ पर कि हम इसको deploy करेंगे अपने Arduino पर। तो ये जो deployment का यहाँ पर सेक्शन है इसमें आप ये जो यहाँ पर सर्च deployment ऐप ऑप्शंस करके आप देख सकते हो कि आप कौन से डिवाइस के लिए ये मॉडल आप जनरेट करना चाहते हो। तो हम ये Arduino के लिए करना चाहते हैं, तो मैं कह रहा हूँ Arduino library, और हमें क्वांटाइज मॉडल ही चाहिए क्योंकि क्वांटाइजेशन जब होगी हमारे बाइनरी डेटा की तभी वो आ, हमारी जो Arduino Nano 33 BLE Sense है उसकी मेमोरी कम है, उसमें वो फिट आएगा। और फिर यहाँ पे मैं कह रहा हूँ चेंज द टारगेट, और चेंज द टारगेट में मैं यहाँ पे Arduino Nano 33 BLE Sense ये टारगेट सेलेक्ट कर रहा हूँ, सेट द टारगेट डिवाइस. अब मैं कह रहा हूँ बिल्ड द स्केच. अब Edge Impulse platform जो है ये एक Arduino का स्केच बिल्ड कर रहा है जिसमें कि जो हमारा machine learning trained machine learning model है वो एम्बेडेड होगा और कोड भी हमारे को मिल जाएगा। तो ये हमारे को यहाँ पे बता रहा है कि स्केच को लाइब्रेरी में इंक्लूड करना है। तो ये जो यहाँ पे जिप फाइल जो है वो डाउनलोड हुई है, इसको इंस्टॉल करने के लिए हम Arduino IDE खोलेंगे और उसमें एक ये ब्लैंक स्केच खुला हुआ है। तो इस ब्लैंक स्केच में मैं स्केच में जाके कह रहा हूँ include library and add a dot zip file, और यहाँ पे अभी जो हमने ये डाउनलोड करी है जिप फाइल इसको मैं ओपन कर रहा हूँ। तो अब ये कह रहा है प्रोसेसिंग, तो ये लाइब्रेरी सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गई है। अब यहाँ फाइल में जाके मैं एग्जाम्पल्स में जा रहा हूँ और अगर मैं यहाँ स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ, हमारे को यहाँ पे ये गो स्टॉप इन्फ्रेंसिंग ये ऑप्शन दिखती है। यहाँ पर जाके बेस्ड ऑन कि आपके पास nano B L E thirty three sense है कि रेव टू है, आप ये सिलेक्ट करेंगे। मेरे पास B L E thirty three sense है तो मैं यहाँ जाके फिर ये जो एग्जाम्पल स्केचेस हैं इनमें से मैं ये माइक्रोफोन कंटिन्यूअस ये सिलेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारा जो डिवाइस है वो कंटिन्यूसली एक ऑडियो स्ट्रीम को सुनता रहे फॉर these specific keywords. इसके बाद हमारे को अपना Arduino नैनो जो है उसको कनेक्ट करना है। बोर्ड में मैं रीसेट के बटन को दो बार क्लिक कर रहा हूँ ताकि जो हमारा बोर्ड है वो बूट मोड पे चला जाए। मैं इस स्केच को अब अपने Arduino पे अपलोड कर रहा हूँ। जो ML मॉडल्स हैं ये इनके स्केच जो हैं कंपाइल करने में काफ़ी टाइम लेते हैं, तो आपको थोड़ा पेशेंटली वेट करना पड़ेगा। तो हमारा ये स्केच कंपाइल होके अपलोड हो गया है। इसको test करने के लिए मैं सीरियल मॉनिटर खोल रहा हूँ। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो जब मैं चुप हो रहा हूँ तो जो साइलेंस है वो बहुत हाई परसेंटेज पर है।
Go, go, stop, stop, stop,
ये keyword spotting model fairly accurately काम कर रहा है।
stop,
तो हम last step पर ये देखते हैं कि हम इन कीवर्ड्स के बेसिस में कैसे कोई device control कर सकते हैं।
stop, go, go,
तो इस Case में मैंने Arduino में दो LEDs लगाई हैं, एक ग्रीन एक रेड, और ये पिन्स D11 और D12 में लगाई हैं।
go.
और हम चाहते क्या हैं कि हम कोड लिखें ताकि स्टॉप कहने पर रेड लाइट जले और गो कहने पर ग्रीन LED जले। तो ये कोड लिखने का एक आसान तरीका क्या है, यहाँ मैंने ChatGPT की विंडो एक खोली है। ChatGPT में मैं ये प्रॉम्प्ट लिख रहा हूँ, in the following Arduino code generated as a machine learning model using Edge Impulse, I want to light an external LED that is attached to D11 if the classification is go, and LED attached to D12 should light up if the classification is stop, and both LEDs should stay off if the classification is silence. Can you redo the code with this conditional statement? और अब मैं ये जो मेरा Arduino का स्केच है इसका पूरा कोड कॉपी करके मैं यहाँ ले जा रहा हूँ और यहाँ ये कोड पेस्ट कर रहा हूँ और ये पूरा प्रॉम्प्ट ChatGPT को सबमिट कर रहा हूँ। तो अब ChatGPT ने जो रिवाइज्ड कोड है वो लिखना शुरू कर दिया है। Here is the modified code, और ये कोड जब पूरा हो जाएगा तो हम इसको कॉपी करके वापस वहाँ पेस्ट कर देंगे। तो ये पूरा कोड जनरेट हो गया है। यहाँ पर ChatGPT समझा रहा है कि यहाँ इस कोड का लॉजिक क्या है। मैं इस पूरे कोड को कॉपी करके यहाँ पर पुराना कोड डिलीट करके ये पूरा कोड यहाँ कॉपी कर रहा हूँ। अब मैं इसको अपने Arduino पे अपलोड कर रहा हूँ, मेकिंग श्योर कि मेरा बोर्ड ठीक से कनेक्टेड है। तो हमारा जो कोड है ये अपलोड हो गया है। मैं यहाँ सीरियल मॉनिटर खोल रहा हूँ और हम test करके देख सकते हैं।
Go. Go. Stop. Go. Stop.
तो जैसा आप देख सकते हो जो हमारा मॉडल है ये Fairly accurately काम कर रहा है।
Go. Stop.
Of course false negative false positive भी ये बहुत पकड़ेगा, But by and large ये मॉडल ठीक काम कर रहा है।
Stop. Go. Go.
And I hope इस वीडियो tutorial से आपको एक सेंस मिला कि आप Keyword Spotting Model को कैसे Edge Impulse में डेवलप कर सकते हो और फिर इसको कैसे edge device like Arduino Nano 33 BLE Sense में यूज़ करके एज कंप्यूटिंग के मॉडल्स बना सकते हो।
Stop. Stop. Go. Stop. Stop. Go. Stop.